The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
सो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर परमजीत, आप देख रहे हैं Dr.Education. दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है डिप्रेशन। डिप्रेशन यानी कि आपके सबसे कॉमन मेंटल बीमारी जो दुनिया भर में लोगों को है, कई लोगों को है, कईयों को पता है, कईयों को पता नहीं है, कईयों को लगता है और उनको है नहीं। तो डिप्रेशन का करना क्या है? डिप्रेशन मतलब एक इमोशनल ऐसा स्टेट ऑफ माइंड जिसमें आपकी परसिस्टेंट आपको सैडनेस होती है। तो क्या उसके वजह से आप एक्चुअली बीमार हो सकते हो? जी हाँ, हो सकते हो। उसको एक्चुअली हम बीमार हो सकते हैं, उसके वजह से आपको सिम्टम हो सकते हैं, और उसके पीछे का क्या साइंस है, उसके पीछे का क्या लॉजिक है वो समझते हैं। उसमें हो क्या रहा है आपके दिमाग के अंदर, आपके बॉडी के अंदर। अगर आपको रिमोटली डिप्रेशन हुआ है, सैडनेस हुआ है, तो आप रिलेट भी करेंगे और आप समझेंगे। आपको समझना आवश्यक है, ज़रूरी है। तो कृपया देखते रहिए आगे और <clears throat> इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, दबा दबा के कमेंट करिए। इसमें कोई भी आपका सवाल है किसी भी प्रकार का, किसी भी टॉपिक पे हम ज़रूर कोशिश करेंगे, और अपने क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा बताइएगा। द डिप्रेशन में परसिस्टेंट फीलिंग ऑफ सैडनेस है, और दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है लॉस ऑफ इंटरेस्ट। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आ, छोड़ो, जो मर्जी होते रहे, पानी जरा बहते रहे। So depression can also cause a lot of physical symptoms. आपको फिजिकली बीमार कर सकता है, आपको कमजोरी आ सकती है, सर में दर्द हो सकता है, और दर्द हो सकता है लिटरली पूरी बॉडी में कहीं भी। उसके बारे में लिटरली उसके लिए कभी कभार ट्रीटमेंट की भी जरूरत पड़ जाती है इस तरह के मेडिसिन की। How can <clears throat> depression make you sick, but सवाल ये पैदा होता है। देखिए बहुत सारे तरीके हैं डिप्रेशन के आपको बीमार करने के लिए, उसके हम बताते कैसे। आपका जो ब्रेन है वो आपके बहुत पावरफुल चीज़ है, वो हर चीज़ को कंट्रोल करता है, दिल की धड़कन को, आपके पेट को, आपके, आपके हथेलियों को, उनकी स्पीड को। भाई जब आप, जब आप, जब आप एंक्शियस होते हैं आपकी दिल की धड़कन बढ़ जाती है, टक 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 टक। खुश होते हैं तो यहाँ पे लाली आ जाती है क्योंकि यहाँ ब्लड फ्लो बढ़ जाता है। सेम वे जब आप डिप्रेस्ड होते हैं, आपका जीआई ट्रैक्ट, आपका इंटेस्टाइनल सिस्टम आपके ब्रेन से कनेक्टेड होता है। उसका एग्जाम्पल बताता हूँ, बच्चे को डरा देते हो तो बच्चे का सुसु निकल जाता है, है ना। सेम वे <clears throat> उनका कनेक्टेड होता है दिमाग से यहाँ। सो डिप्रेशन, एंजाइटी या स्ट्रेस वो आपके जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल मूवमेंट है, उसके जो कॉन्ट्रैक्शन है उसको अफेक्ट करते हैं। कई बार वो कॉन्स्टिपेशन कर सकते हैं कि कॉन्ट्रैक्शन रुक गए, डर गया। दूसरा, कई बार उसके जो मूवमेंट है, है ना, वो मूवमेंट होता है तभी तो मोशन आगे जाता है।
कई बार वो डायरिया कर देते हैं, बहुत ज़्यादा हिल रहे हैं, कई बार ऐसा चीज़ें हो सकती है। तो your depression, your stress can make you sick, और लिटरली कई बार दर्द भी कर सकते हैं पेट में लगातार खूंखार, ठीक है। और तो एक तरीके से ये आईबीएस वाली बीमारी हो गई, इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम कर सकते हैं आपका स्ट्रेस डिप्रेशन। दूसरी चीज, दूसरा क्या कर सकते हैं, डिप्रेशन या स्ट्रेस या एंजाइटी आपका एसिड लेवल बढ़ा सकते हैं। पेट का जो एसिड प्रोडक्शन होता है वो बढ़ जाएगा, तो आपके पेट में अल्सर हो सकता है, आपको एसिड रिफ्लक्स है तो वो बढ़ सकता है, ये दिक्कतें आपको आ सकती हैं। ये मतलब आप डिप्रेस्ड हैं, एंजाइटी हैं, तो आपको gastro oesophageal reflux disease, irritable bowel syndrome, आपको अपना अल्सर्स, ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, गैस्ट्राइटिस, ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। दूसरा एस्पेक्ट जो डिप्रेशन वाली बीमारी या स्ट्रेस आपको कर सकता है, एंजाइटी कर सकती है, वो है स्लीप डिस्टर्बेंस। आप रात को, बहुत कॉमन है, आपको टेंशन है, स्ट्रेस है, आप सो नहीं पा रहे हो, आप रात को नहीं सो पा रहे हो, आपको प्रॉब्लम हो रही है, आप बहुत ज़्यादा चिंतित हो, परेशान हो आप, ठीक है, आप जाओ बाथरूम में, आ रहा हूँ, जाओ,
पापा मैंने पार्टी कर दिया। पापा हेलो।
हेलो, आप जाओ, मैं आ रहा हूँ, जाओ, ठीक है, जाओ बेटा,
ओफो
ओफो, जाओ,
ओहो लीजिए
हाँ,
काज बम बम पड़े कालेज पड़े का बम बम पड़े कार
go get your police car,
पड़े कार।
पुलिस कार लेके आओ। <clears throat> सो स्लीप डिस्टर्बेंसेस, आप को नींद आने में मुश्किल, कई लोगों को सोए रहने में मुश्किल, कई लोगों को जागने में मुश्किल, पूरा पूरा दिन सोना, ये इस तरह की प्रॉब्लम। इंसोमनिया वो हो सकता है, या फिर स्लीप डिप्रिवेशन, कई लोगों को उसी के वजह से इम्यून सिस्टम स्लो हो जाएगा आपका, नींद ज़्यादा नहीं आ रही है, नींद सही से, एंजाइटी हो सकती है उसी के वजह से, और ज़्यादा डिप्रेस होने लग सकते हो उसी की वजह से, सर दर्द हो सकती है नींद की कमी की वजह से। और डिप्रेशन आपके इम्यून सिस्टम के, डिप्रेशन एंजाइटी आपके इम्यून सिस्टम को भी अटैक कर सकते हैं, बिकॉज डिप्रेशन में आप खासकर जब आप नहीं सोते हो, क्योंकि नींद में आपके साइटोकाइंस का प्रोडक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये सब्सटेंसेस जो हैं तो फॉर, फॉर इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ज़रूरी है, तो उसके लिए शरीर को नींद ज़रूरी है। स्लीप डिप्रिवेशन के वजह से आपके ये जो प्रोसेस है उसके, उसके वजह उसके प्रॉब्लम आती है। नेचुरल किलर सेल लिटरली आपके ख़त्म हो जाते हैं, जो एक्चुअल आपके एक डिफेंस मान लीजिए पुलिस वाले हैं वो ख़त्म हो जाते हैं, तो वो प्रॉब्लम आपकी नींद के कमी की वजह से होती है, वो भी, आ, डिप्रेशन, एंजाइटी, स्ट्रेस के वजह से, और डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपके इम्यून सिस्टम को प्रॉब्लम करती है। और साथ ही आपको, आ, कई सारी बीमारियां जैसे इन क्रोनिक इन्फ्लामेटरी डिजीज़, अपना हार्ट डिजीजेज, टाइप टू डायबिटीज़, कुछ प्रकार के कैंसर, उनमें भी स्ट्रेस और डिप्रेशन का रोल है। हार्ट रेट बढ़ा सकता है depression, stress, anxiety, blood pressure बढ़ा सकता है, हार्ट की रिदम इरेगुलर हो सकती है, आर्टरीज डैमेज हो सकती है। ये स्टडीज़ में भी देखा गया है, ये स्टडीज़ में भी देखा गया है। और वेट लॉस या वेट गेन, माता स्लो,
आ हा हा आ
तो वेट लॉस या वेट गेन ये भी कर सकता है डिप्रेशन। कई लोगों का क्या होता है, डिप्रेशन एंजाइटी की वजह से खाना ही नहीं खाते, लॉस ऑफ एपेटाइट, क्या होगा, वेट लॉस। कई लोग अननेसेसरी, अननेसेसरी खाना शुरू कर देते हैं, stress eating, ice cream ice cream ice cream ice cream, मीठा ही मीठा मीठा ही मीठा, तो क्या हो जाएगा, weight gain. So depression can make you sick, very sick, obesity कर सकता है।
Vicky.
सो इस तरह से डिप्रेशन कर सकता है। हेडेक्स कैसे होगा, बहुत सारे लोग sixty percent, thirty to sixty percent लोगों को जिनको डिप्रेशन होता है उनको हेडेक होता है। क्यों होता है? टेंशन हेडेक, टेंशन रहता है तो आपकी ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होकर यहाँ से पूरा हेडेक होने लग जाता है। इंसोमनिया, नींद नहीं आ रही, हेडेक, पानी नहीं पी रहे, खाना नहीं खा रहे, हेडेक, डिहाइड्रेशन, डिप्रेशन, ये सारी चीज़ें हो सकती है। मसल पेन हो सकते हैं डिहाइड्रेशन से, विटामिन डेफिशिएंसीज हो सकती है कुछ ही दिनों में, कुछ ही हफ्तों में, कुछ ही महीनों में। विटामिन डेफिशिएंसी आ गई, उसके वजह से आपके मसल पेन हो रहे हैं, जॉइंट पेन हो रहे हैं, आपके बॉडी पेन हो रहे हैं, ये सारे प्रॉब्लम आपको होने लग जाएंगे अगर आपको डिप्रेशन ही है, बस सिर्फ डिप्रेशन की वजह से। So depression is not a simple thing. इसीलिए मतलब <clears throat> मल्टीपल डिप्रेशन, मतलब depression, stress, chronic stress, depression और जो anxiety, chronic anxiety can lead to physical symptoms, physical बीमारियां, increase your risk of diseases. इसीलिए इसको बोलते हैं फिजिकल सिम्टम्स ऑफ डिप्रेशन और इसको फिर ट्रीट करना होता है। इसको ट्रीट करने के लिए बिहेवियरल थेरेपी, स्ट्रेस रिडक्शन, उसके लिए एक्सरसाइज, मसाज, योगा, मेडिटेशन, ये तो है ही जो घर में आपको करना है, एक दूसरे से बातचीत। उसके अलावा ओवर द काउंटर मेडिकेशन, जो एंटी इन्फ्लामेटरी मेडिकेशन है, एसिटामाइनोफिन, वो वाली मेडिसिन आप ले सकते हैं, पेन किलर, मसल रिलैक्सेंट्स, हाँ, एंजाइटी की मेडिसिन ले सकते हैं।
Ammo. Papa Ammo.
कुछ नेचुरल रेमेडीज़ मैंने बताई थी स्लीप के, जैसे मेलाटोनिन और ओमेगा थ्री, अश्वगंधा, ये सब चीज़ें ले सकते हैं। और अल्टीमेटली जो दवाइयाँ क्या आ जाती हैं, anti depressant, anti depressant medication भी आती है अगर आपका डिप्रेशन आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा है और आप उसे कंट्रोल नहीं कर पा रहे, तब फिर आपको उसकी ज़रूरत है। सो ये हुआ सारी बातचीत कि कैसे आपका डिप्रेशन जो है आपको बीमार कर सकता है और आप उसमें क्या कर सकते हैं। तो आई होप आपको वीडियो समझ आई, पसंद आई। आई होप, uh, कुछ नहीं समझ आया तो नीचे लिखो क्या समझ आया, क्या सही लगा वो लिखिए, और पढ़ने वालों के लिए भी आगे उसके लिए कोई मैसेज लिख दीजिए, अच्छा रहेगा।
Ammo.
Thank you so much, stay connected, stay healthy.